नाउ हाल ही में भारत ने Tejas विमान के ज़रिए इसराइल का जो सर्वश्रेष्ठ मिसाइल है Python-5 ये टेस्ट किया है। नाउ ये टेस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है, सब कुछ बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको बताऊंगा। Now first of all, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि फाइटर एयरक्राफ्ट की श्रेणियां होती है। फॉर एग्जांपल बॉम्बर होता है एक, उसके अलावा मल्टी रोल एयरक्राफ्ट होता है, फिर एक कैटेगरी होती है Light Combat Aircraft. और इस कैटेगरी में आज के समय साउथ एशिया में दो बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरक्राफ्ट आपको मिलेंगे। एक तो है मेड इन इंडिया Tejas और दूसरा Pakistan China made J F seventeen Thunder. अब दोनों जो पार्टीज हैं यहाँ पे वो ये कोशिश कर रही है कि इंटरनेशनल मार्केट में इनका जो ये प्रोडक्ट है ये ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखे। और इसका रीज़न क्या है? रीज़न है यहाँ पर defence sale. Bharat, Pakistan, China दोनों पार्टी जो है यहाँ पर ये चाहते हैं कि मलेशिया जैसे कई और देश इनके फाइटर एयरक्राफ्ट परचेज करे। मलेशिया आपको पता होगा आज के समय फाइटर एयरक्राफ्ट परचेज करना चाहता है। भारत ने ऑफर किया है Tejas, पाकिस्तान चाइना ने ऑफर किया है जे एफ सेवनटीन थंडर। जिस एयरक्राफ्ट को मलेशिया परचेज करेगा उसकी रेपुटेशन को काफ़ी बड़ा बूस्ट मिलने वाला है। तो अभी के लिए क्या है कि जे एफ सेवनटीन थंडर और Tejas में लगातार नए मिसाइल्स इंटीग्रेट किए जा रहे हैं ताकि इसको हम ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकें। अब हाल ही में आपको बताना चाहिए कि पाकिस्तान का जो जे एफ सेवनटीन थंडर है इसमें देखा गया था P L ten E missile. ये एक मेड इन चाइना मिसाइल है और चाइना का यहाँ पर यह कहना है कि शॉर्ट रेंज में, मतलब कि 20 किलोमीटर की रेंज में ये इनका one of the best missile है। अचूक निशाना है इसका, एक बार इसको लॉन्च कर दिया तो टारगेट नहीं बचेगा। Now since Pakistan यहाँ पर यूज कर रहा है चाइनीज मिसाइल्स, इंडिया ने यहाँ पर डिसाइड ये किया है कि जो बेस्ट इजरायली वेपन्स है, जो बेस्ट इजरायली मिसाइल्स हैं, इनको ये इंटीग्रेट करेंगे Tejas में। और एक बार को सुनने में आसान लगता है कि इंटीग्रेट करना है, बहुत ही कठिन प्रोसेस होता है। Python-5 Tejas के लिए नहीं बनाया था इसराइल ने। Python-5 को इसराइल इस्तेमाल कर रहा है 2006 से। इसकी जो रेंज है ये भी चाइनीज़ मिसाइल की तरह 20 किलोमीटर की है। Air to air missile variant की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, मतलब कि एक फाइटर एयरक्राफ्ट अटैक करेगा एक दूसरे फाइटर एयरक्राफ्ट को। और इसराइल काफ़ी बार कह चुका है कि ये है इनका मोस्ट केपेबल, सबसे सर्वश्रेष्ठ Air-to-Air Missile, क्योंकि इसमें बड़ा एक खास फीचर है, ये है लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च। अब ज़्यादातर क्या होता है कि फाइटर जेट के पायलट को पहले एनिमी को करना होता है लॉक, फिर उसके बाद फायर करना होता है मिसाइल। इसमें क्या है कि आपने मिसाइल लॉन्च कर दिया, फिर कुछ दूरी के बाद मिसाइल अपने आप जो अपना टारगेट है इसको लॉक कर सकता है। ये बहुत ही खास फीचर है। ये चीज़ Python-5 को बनाती है बहुत ही डेडली। आप सोच कर देख लीजिए, अगर इसराइल कहता है कि this is the best we have, तो ऑब्वियस ही बात है it is probably very very good. और जो ये मिसाइल है ये कौन सी कंपनी बनाती है? देखो इसराइल की एक कंपनी है रफाइल, ठीक है, इसको कंफ्यूज मत कर लेना रफाइल विमान से।
फ्रांस से हम रफाल विमान खरीद रहे हैं जिसको मैन्युफैक्चर करती है डसो कंपनी, वो अलग केस है, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि रफाल नाम से इसराइल की कंपनी है, वो बहुत से मिसाइल बनाती है, बहुत से डिफेंस प्रोडक्ट्स बनाती है, हम उनसे काफ़ी कुछ परचेज करते हैं। तो उन्हीं का यहाँ पे आप देख पाएंगे एक प्रोडक्ट है Python-5 missile. ना इसराइल यहाँ पर क्यों कहता है कि ये इनका बेस्ट मिसाइल है? देखो 2006 के अगस्त महीने में लेबनान वॉर में इन्होंने यहाँ पर यूज़ किया था इस मिसाइल को। क्या था कि हिजबुल्लाह ने बहुत सारे अनमैंड एरियल व्हीकल यूज़ करने स्टार्ट कर दिए इसराइल के अगेंस्ट। इसराइल के पास जो अमेरिकन मेड एफ सिक्सटीन है, इन्होंने यहाँ पर इसमें ये मिसाइल इंटीग्रेट कर दिया और बड़ी आसानी से जो यहाँ पे यूएवी थे इनको शूट डाउन कर दिया। तो ईरान काफ़ी हद तक शॉक था कि इतनी आसानी से उनके जो अनमैंड एरियल व्हीकल है उनको डिस्ट्रॉय कर सकता है इसराइल इस हथियार से। फिर उसके बाद आप अगर देखो तो अक्टूबर 2012 में फिर से एक मेड इन ईरान ड्रोन ये आ रहा था इसराइल की तरफ। इमीडिएटली एफ सिक्सटीन यूज करके इसराइल ने यहाँ पे लॉन्च कर दिया Python-5 और ईरानियन ड्रोन्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। तो जो इसकी एप्लीकेशन है, जो इसका यूज है, ये देखकर इसराइल ने ये कहा है this is the best we have. अब भारत के लिए देखो चैलेंज यहाँ पर यह है कि Python-5 इसराइल ने डिजाइन किया था एफ सिक्सटीन के लिए या फिर बाकी जो अमेरिकन मेड विमान है उनके लिए। इसे इस तरीके से इसराइल ने डिजाइन नहीं किया कि Tejas में फिट हो जाए, Tejas के थ्रू इसको यूज करना आप स्टार्ट कर दो। तो इंडिया को बहुत ही लंबे समय तक रिसर्च करनी पड़ी, एक आप कह सकते हैं तोड़ निकालना पड़ा कि कैसे जो ये Python-5 missile है इसको हम इंटीग्रेट कर सकते हैं Tejas पे। तो बहुत ही लंबे समय के प्रयास के बाद DRDO ने यहाँ पर बहुत मेहनत करी, बहुत रिसर्च करी और फाइनली हमने हाल ही में Python-5 को प्रॉपरली इंटीग्रेट कर दिया है इंडिया के Light Combat Aircraft Tejas में। इससे Tejas की जो पावर है काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। इंटरनेशनल मार्केट में Tejas काफ़ी अट्रैक्टिव भी बन जाता है, क्योंकि आप सोच कर देखिए मलेशिया को भी ये पता है कि चाइनीज़ मिसाइल चाइनीज़ मिसाइल ही हैं और Israeli missiles are genuinely the best in the world. मगर प्रॉब्लम ये है कि मलेशिया के डायरेक्ट डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं नहीं इसराइल के साथ। मलेशिया भी पाकिस्तान की तरह इसराइल को एक्सेप्ट नहीं करता, तो इसराइली वेपन ये कैसे खरीद पाएंगे? इंडिया यहाँ पे बन सकता है इनके लिए, आप कह सकते हैं ब्रिज का हम यहाँ पे रोल प्ले कर सकते हैं कि मलेशिया को अगर state of the art missile चाहिए बिना डिप्लोमेटिक पोजीशन चेंज किए तो आराम से ये Python missile परचेज कर सकते हैं फ्रॉम इंडिया। इससे फायदा देखो भारत को भी होगा, इसराइल को भी होगा और ऑफकोर्स मलेशिया भी यहाँ पर बेनिफिट करेगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये ट्वीट है DRDO की, ये कह रहे हैं कि Tejas भारत का जो Light Combat Aircraft है, इंडिजिनस मतलब कि खुद बनाया गया Light Combat Aircraft है, इसने ऐड कर दिया है 5th generation Python-5। जी हाँ, Python-5 है 5th generation air to air missile. आगे ये लोग ये भी ऐड करते हैं कि जो हमने Trials किए हैं इसमें हमने एनहेंस्ड कैपेसिटी टेस्ट करी है Derby Beyond Visual Range की भी। ये क्या होता है? देखो यहाँ पे DRDO ये कह रहा है कि हमने Python-5 को तो टेस्ट किया, साथ ही साथ एक और मेड इन इसराइल मिसाइल है जो हम यूज़ करते हैं Tejas में। जी हाँ, Tejas में इसराइल का काफ़ी कंट्रीब्यूशन है, तो ये जो मिसाइल का नाम है Derby beyond visual range missile, जिसकी रेंज है अराउंड 50 किलोमीटर, इसको भी यहाँ पे हमने टेस्ट किया। इसकी इंटीग्रेशन पहले ही हो गई थी, बस इसको फिर से यहाँ पे टेस्ट किया। दोनों तरफ आप अगर देखो Python-5 और Derby missile दोनों ने अपने टारगेट को हिट किया है। 100% सक्सेस यहाँ पे अचीव की गई है। और अब आप अज्यूम कर सकते हैं कि इंडिया यहाँ पे परचेज करेगा फ्यूचर में बहुत सारे Python missile, Python-5 missile for Tejas aircraft. और एक छोटी सी बात यहाँ पे मैं ऐड कर दूँ, यहाँ पे आप देख पाओगे ये रफाल कंपनी का ब्रोशर है Python-5 के लिए। ये पढ़ के काफ़ी बार अजीब लगता है, यहाँ पे लिखा होता है कस्टमर सपोर्ट आपको मिलेगी यहाँ पर, हमारा प्रोडक्ट बहुत अच्छा ऐसा लगता है कोई टीवी है, मगर वैसे आप अगर देखें तो ये बहुत ही कैपेबल मिसाइल है। और रफाल यहाँ पर यह भी दावा करता है कि इसका एक सरफेस टू एयर वेरिएंट भी ये बना चुके हैं। तो याद रखिएगा, देखिए ज़्यादातर इंटरनेशनली जो इसको यूज़ किया जाता है ये है Air-to-Air, मगर रफाल यहाँ पर एक सरफेस टू एयर वेरिएंट पर भी काम कर रहा है। इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.